दोस्तों स्वागत है थोड़ा इस वीडियो ची अज टीचर्ज डे है ते आज दी वीडियो ऐसे करके ऐसे विशेते है सच दसना ता टीचर टीचिंग दे विशेते नहीं है मैंनों 10-12 साल है ज़र टीचर हो गया मैं तो अदिनल शेयर करूंगा की केड़े मेरे तान दे तज दर्भे रह जिनना सिर्च जिनृ जिन्दगी वारे कुछ न बुझ सिखा रहेंगे ता टीचिंग बारे नहीं लगन हेगी है अभी तुसी उन्हों होरवदिया टंग नल करो तो तुसी बहुत कुछ सिख लेने ओ क्योंकि तुसी परसेप्टिव होने हो परसेप्टिव मतलब तुसी चीजा नू बरीकी नल देख देओ तुसी मौके बरीकी नल तलाश देओ तो मैं तो अडिना सांजी कान लगया है, चार पंच एद्धा निया गला, जो मिन्हों सिखाई नहीं था, टीचिंग ने, बटो जिंदगी जे काम मौना लिया गला ने तो हर गल जो मैं तो अडिना शेर करूँगा, ओदे पिछे को इन्हों की किस्सा है, तो मैं हमेशा किस्से है तो ही गल शुरू करूँगा पहला किस्सा है कि जदो मैं अपना खुदधा इंस्टिट्यूट की था, उद्धों भी पहला, जदो मैं पहली बार पड़ आना शुरू की था, एक नमा बैद स्टार्ट उन्दा सी, ती पंजाब बच्चे मेरे सामने बैठे उन्दे सी गे, तो मैं अपने मान दी ना, एक टेंडेंसी प्रविर्ती नोटेस की थी, मैं इन्हों प्रविर्ती है, इस करके कह रहे हैं क्योंकि मैं जान बुझ के नहीं कर रहा सी, मैंनों लगदा साढ़े सब दे माने नहीं कर दिया, असी एक एक बच्चे इन्हों उस दे पहरावे तो, दी शकल तो, दे हाप आप तो दे बोलन दे टंग तो, एक परखंदी कोशिश कर दे हैं, तक क्योंकि मैं एक IELTS टीचर सी गा, तब मैं ये देखन लग जानदा सी गा, यह कहना भी ठीक नहीं होगा कि मैं देखन लग जानदा सी, एक जो मैं कोई automatic program installed है, कि ये जो केड़ा बच्चा हैं लगदा है, भी य 9 score करूगा, केड़ा लगदा है कि IELTS टे बस दी कलनी है, केड़ा बच्चा इदना लगदा हैगा कि ये ठीक ठीक हैगा, ते थोड़े टाइम बद मैं रियलाइस कीता है कि हलां कि मेरा मान इदना करता है, मान दे अंदर ये program installed है, पटे program किसे कम दा नहीं है, कारण कि जेड बच्चा बड़ा modern जा देखदा हुंदा सी गा, कई बड़ी वो बड़ा कमजोर निकले हुंदा सी English था, जेड़ा बच्चा बच्चा बिलकुली एदना लगदा सी गा कि करूई बच्चा पेंड़तों कदे बार नहीं निकले, ओदे पहरावे तो हाप पातों, कई बड़ी बड़ी वड़ी है उन्दी सी, अच्छा जेता मैं अपने, कहलो भी दिल तो जाज कर रहा हुंदा बच्चा बच्चा बने बुरा भी लगदा कि मैं इदना जाज क्यों कर दा पर मैंनो इसास हो गया सी शायद एक प्रोग्राम ही है जो साठी अंदर बच्च्पन तो इंस् देख लगदा लगए हुश्यार लगए हुश्यार नहीं है तो एक बच्चा जिड़ा नहीं लग रहा हुश्यार निकले हुदा है तो मैं इस सोचन लागए कि देखो आम जिंदगी चे किनना होंदा हुआ सी किनना लोग नो जज कर दे हुँ मांगे जब कलास चे कही जाना थी कि कोई कद्धा बच्चा है जा जाना उदे मुंदियां पाई यां हन दियां एकद्धा टैट्व हन दा तौन थे यह बहां थे तो मुंदे नू देखके लगदा भी शायद कोई गैंग्स्टरी होना थीक है यह थे क्यों आ गया यह कोई पढ़ना लबच्चा ता ल लगत सीगा ते यह था फिर भी मैं कहना भी उपर ली उपर ली लेयर दी गाला है कि आपा किसे नूँ अपीरेंस तो जज़ कीता हाना और वो दां-दां नहीं निकला है कई बरी यह उन्दा सीगा कि मान लो कोई बच्चा पढ़ी नहीं रहा है ठीक है ओ तो पता लागया भी आप बच्चे देता ना करें प्रॉब्लम चल रही है आया है करके ना दा कलेश चल लेया पर यह यह एदा-दा करके था बचार आप दी नानी को ले रह रह रहे है तो यह थोड़ा mentally ठीक नहीं रहनदा तो जदो ओ चीज एक्वेशन चार जान दी था इमिडेटली ओ ज असी की बाद चे पता लगद असी को करो सौख यह नहीं उन्हों पढ़न दी लोड ही नहीं उन्हों पेरेंट्स ने पे एता तक के नल ता ओ पढ़े कि था इत्तो अपनों भी पता लगद है कि आपना फेस बैली उते लोग का नू जज कर देया जदो तक सानू ना दे जिं मैं अपनी टीचिंग करियर चे जिमें मिन में रीलाईज लागया कि मैं अन्दाजा नहीं ला साइथ किसे बीबार ए क्यों चंग चंग गाये क्या माड़ा यहां इंददा है क्यों धो मैं मैं महसूस की था मैं आम जिन्दगी चे भी अन्दाजे लाँने हॉली हारी कट करत सच चाहिए भी तुसी किसे नो देख के उदे पहरावे तो अदाजा नहीं ला साथे, मैं यह भी कहना भी ओधे behavior तो भी नहीं ला साथे, कोई इंसान मालो चोरी करदा फड़या गया, जे तुसी यह काऊंगे भी यह माड़ा इंसान है, ओभी एक judgment है, जो खोक लिए कारण, क की बता उदे करें, उदे बच्चे बिमार होना, दवाईली पैसे ही ना होना, वह इस करके उन्हों मजबूर होना पह गया होगे, और कोई साधन ही ना होगे, खेर मैं तोड़ा extreme example देता, बटे एकल मैं classroom चो सिखी, अंग्रेज कहने हों दे, don't judge a book by its cover, कि किताब नो सिर्फ पे सोच के छड ना देओ, या खरीदना लेओ कि उदा cover बड़ा सोना लग रहा है, किताब ना अंदर की है, की नहीं हो तो पढ़ की पता लग हुआ, अज़र इसी का किस्सा, किस्सा number 2, एक बार मैं बैठा सीगा, अपनी class, मैं लगपक मैं 9-11 class लाओंदा सी, उस तो बार म की है, कोई 7-8 साल पुरानी, एक बच्चा मेरे के लुए आउंदा हो दा, आईल्स ता, टेस्ट क्लियर हो गया, तो अलड़न वा अंदर डबा लेके आए, तो याद है, वो बच्चा शायद पुच्छो तो सीगा, बचिंडा दे नेड़ी एक जगह है, तो बच्चे ने मे किया कि, जीने मिन फ्छड़ा हैरान कीता, हैरान इस करके नहीं कीता, क्योंकि यह पहला नहीं हो इस गल, बच्छे करके हरान कीता क्योंकि उन्हें बार-बार और लोई سी, मैं उमीद कर रहा थे सी जोटा गाँगा, जी तन वा तो अड़ा, उस उसी मेरा इल्स ता, स क्लिय पर हो बच्चे ने मिन्हों इद्दा नी कहला हो जो कि थोगा एमोशनल भी हो गया उन्हें किया मतलब मैं नौ इस घल्दी खुशी नहीं ہے कि मेरा इल्सका टेष्ट क्लियर हो गया मैंनौ इस घल्दी खुशी हिंकि मैं oni मिली तो मैं को कहे भी यहां yada की मतलब है केना, केना है ज़सरो मैं तर डढेंगा खाला उन्सां से, तो पहला मैं इंसान सी गा, तर मेनुन वे लगद है कि सुने हमें बहुत वधियां इन्सान बढ गया में ऐो कहन दा कि मैं जल्दी सुबा उठा, उन्में आये कर दा, मैं बत्तमीजी नहीं गर नहीं पनी कर रहरा है कि अब स्थातु है ऑन्ता आ कि दिना कूछ नहीं हुदा क्यान हुदा पर फिर जो मैं तो मैं मैं यह श्यों ही और कि सर अपना कोई नो के कम तियार करके लिए होंदे है, जिकर इसी सर नो भी कहा देने हैं, आथ हां आथ हां ते ऐसी कमजोर हां, ता सर अलग तो होदे लिए लिए क्लास ला देने है, या मैं भी सरे देख देया कि कितना सर ते, उना दे मदर मिलके इंस्टिट्यूट चला रहे है, ता बहुत सारी है ना इदा दे दिया बरीख चीजा होंदी है, जो तो अनुही अपने अंदर नहीं दिख रही हैं, जो लोग का ते असर पा जान दिया है, ठीक है, जो मैं सिख्या ना वहीं सिख्या भी, जो मैं कहने हैं ना अगरेज की अक्षिंस स्पीक लाउडर दे न वर्ड्स, कि तो अडे जडे अक्षिंस ना उनना दा असर लोग का ते जादा होंदाई तो अडे शवदा दानी, मैं क्लास जो सौ मत्ता दे जामा, क्लास चो मैं मत नहीं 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 लग दाओ ता कदे भी कोई असर होना सी पर ओही चीज जदो बच्चे मेरे अंदर देह दे सी तो अन्हा तो असर हो गया तो यह फिर चीज एदन दी सी कि मैं क्लास रूम तो सिखी ते फिर मैं यह महसूस की तब यह सारी जिंदगी ते लाग गूं दी है तो मैं तो नहीं कर दा एक जंप ले था हो और दिन ना जदो मेरा मेरेज होई मैं बहुत ही सोशल इंसान नहीं सी का 2017 दी गल है मेरे जिंदगी बस ऐसी में कमरेच रहना है और मैं बहुत हमिल जूल के राजी नहीं सी रिष्टेदारानों भी किसे नों भी पर मेरे वाइफ जो सीगे हो बहुत ही मिल अनसार सीगे ते मेरी वाइफ ना रहा कि मेरे अंदर ये फर्क का आ गया कि मैं मिलनसार हो गया ते मैं सारी उमर ये सूचदा रहा कि मैं था जी इंट्रोवर्ट हा नहीं मेरे नहीं ये कम जचदा दे जॉय आफ सोशलाइजेशन लोग कानल मिलन दा, खुशी, दुख सांजे, सोख सांजे करन दी खुशी जो मैं सारी जिंदगी जानी नहीं थी वो मैं उदो जानन लग गया ते की मेरी वाइफ ने कहा दे मैंनो किया सी भी तो से सोशलाइज करे करो नहीं, वो सोशलाइज कर दी सी उदू संगत से रहेके मेरे चिसोधार आ गया एसे तरह कई पर ही मेरी मेरी वाइफ मेनु कहें दी सी को अँज मै की तो मेरे वाइफ जरेड़े का रहा जाए their non-vegetarian सी ये मैं pure vegetarian है ता जदो मेरी वाइफ आए ता holy holy करके और भी vegetarian होगे मैं कहा दे उन्हों फोर्स नहीं कीता, पर उन्हों ने मेरी सोच नों समझा कि किस तरह उन्हों पर जानवरा ते अत्याचार कर देया, सिर्फ अपने खाने दे टेस्ट लई, जानवरा ते तशद्द करना बिल्कुल भी ठीक नहीं, वो गल्ला उन्हों दे automatically दे मार्च बैठ ते उन्हों दे अंदर उन्हों बदलाव आ गया, तो यह चीजा जड़ियां हों दिया आप यह महसूस नहीं कर दे, लेकिन वाक्या चीना तुसी कितना बहेव कर दे, तो अड़ा एक एक स्टेप, तो अड़ा एक शब्द जड़ा है, तो अड़े आलेद वाले असर पा रह हों दी खुशी है, किस्सा नंबरठ न, टाइम तू टाइम जध़ो में पाङन अंदा सी pista, ता मैं नोटेस करदा सी कि कही ब 아침 मेंना मेरी मोटिवेशन लो चली 재 notify, दो महिन्हें यह, तिन महिन्हें में बड़े जोशना पढ़ाया, फिर मोटिवेशन लो जान-दी सी कही ब ते कई पर यह उन्दा सी मैं अच्छे-चे महीं ने भी लगाता बिना कदे भी motivation दा low feel किते बिना भी पढ़ा लंदा सी ते मैंनो थोड़ा जना analyze करनते में एक सबक सिख्या वो सबक ए सीगा कि मेरी motivation सिर्फ ओदो डिख दी है जदो मैं मां देंदर ए सोच लेना कि मेरे पर ओनदा मकसद है पैसे कमआना वोई इस करके नहीं सीützen की मैं कोई खुडनो ये कह रहे हैं कि मैं पैसे दे मौ तो तो तुट्टया हुआ और इंसाना नहीं है किसे भी आम इनसान दी तरह मैंनु भी खुशी हुंदी है जो तो फीजदा आ जान दी है जो तो कट ओं दी है तो मैंनु भी दुख हुंदा है बट वह एस कर किसी गा क्योंकि जे तुसी ना पैसे नो motivation बना लेने हो ता जिमें जिमें तो अनो मोटिवेट कर रही सी और मैं भी रियलाइज कीता कि जदो मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड रहनदा सी मेरा माइंड सेट अलग सी मेरा माइंड सेट ओधो ही हुंदा सी कि एक बच्चा है ओधी जिन्दगी दा सफर जीरो तो शुरू होया अज जो 18 साल दा है, 20 साल दा है, 20 साल दा है अज जोने अपनी जिन्दगी दाना एक बहुत बड़ा डिसीजन लेया है पिंड चो बैठे ने उन्हें डिसीजन लेया भी मैं आइल्स करूंगा तो मैं बार जाऊंगा तो मैं अपनी जिन्दगी सुदार हूंगा parents आई जिन्दगी सुधारूँगा तो मैंनों एक मौका मिल रहे है कि ओधे जिन्दगी दा एक एहम decision है, ओधे जिन्दगी दा एक एहम पड़ा है, मैं ओधे चे only help करा जदो मैं एदा सोच दा सी ना कि एक एक बच्चा मेरी class बच्च जड़ा बैठा यूनीक है, ओधी अपनीक कहानी है, ओधी अपनीक जर्नी है, जीदे अंदर उन्हें एक एहम फैसला लेया है, ति हर बच्चे लिए खुद लिए बड़ा जरूरी है कि वो आइल्स क्लियर करें, तो फिर मेरी मोटिवेशन का देनी काट दी सी, फिर नहीं उन्दा सी कि नवा बैठ, दूसरा बैठ, तीसरा बैठ, चौथा बैठ, कि मैं बोर होना शुरू कर दा भी, यह था रिपीट दे चल रहा है, क्योंकि हर बच्चा अपने यूनीक सी, जदो मेरी मोटिवेशन ही होगी कि मैं उन्हें एक उपर्चुनिटी दे तो और देखन लाग गया कि मैं इस बच्चे नो help कर पा रहे हैं, तो मेरी मोटिवेशन का दे खतम नहीं होंदे सी, क्योंकि हर बच्चा जो होंदा सी, पैसे दी तरह जदी पूर्ती हो जान दी है, तो पुख कट जान दी है, तो मोटिवेशन कट जान दी है, वो values नाल नहीं देख्या बीज जे तो जी जंदगी चा मोटिवेट रहना चाहने हो ना, तो मोटिवेट रहन दे कारण बड़े जरूरी है तो वो कारण ethical होने चाहिए, value-based होने चाहिए, तो आधे जडे जडे असूल होना तो जेडी मोटिवेशन पैदा होंदी हो, जडे खतम नहीं यह नो खुश करना जिए मैं इद्दा करूँगा यह मैंनो इनना पैसा मिल जो जिए मैं करूँगा वो बहुता लंबा टाइम नहीं चल दी ठीक है एंड बसे गल है तो यह मैं कदो सिख्या मैं सिख्या जदो मैं इस गल नू देखना शुरू कीता कि क्यों आज टीचर कई ब वलता है ते असूल जीट यह है वो नच देँटेणे कैनदपा भए हूंदा है कि पैसा जीटा है ओऊ होयो जो प्तानु दे सब्सक्रूल जीटा है पर प्र उसूल जी मोटिवेशन देंदे है तो नच नच के कमकर दे तो पैसा होंदा हो खंड दी तरह होंदा है, खाले अक्वरी एनर्जी आगी पर एकदम तो डिप हो गया, पर जो वैल्यूस तो मोटिवेशन पैदा होंदी हो, एद दें भी तुछी विटम मिंस कहा रहे हो, ते ओ ता नो हमेशा मोटिवेशन दिन दे, अगला किसा एक बच् ते ओ लड़की ने कहा, जी देखो, मैं अनी दूरो आ रही है, मैं थे रह भी रही है, वैसे भी मिडल ग्लास थो आ तो अनू साड़ा पता ही है, सर प्लीज मेरी फीस कट कर लो, ते मैं अनू मजबूरी देख दे हो, यानू फीस अद्धी करती, ते उस तो बाद ओ लड़ अनू सारा मिटीरियल दे देुह, कुछ खास किसम दा मिटीरियल एदा रहा है, जो सकंड मन्त ची हां था सी, तो जदो लड़की जारी सीगी ते मत बाद, मैं अनू सारा मिटीरियल परिंट करके भी देता, उस मन्त दे दुरान मैं भी, ते साड़े टीचर्ज ने भी भी ब गूगल ते मैं अपने इंस्टिट्यूट ते रिव्यू देख रहा सी ते ओथ ते ओस लड़की ने रिव्यू पाया वैसे एक स्टार उने कहाँए है सी बहुत माडा इंस्टिट्यूट है थे नहीं हन्दा व नहीं हन्दा तो मैंनों बहूँ हरानी ही कुछ चीज है चूट भी लिखिया उनी हाँ है ठीक है छलो जद अफ़यू आपक किसे नहीं कहा दिने नहीं जी अपनी आपनी सोच हो साग दिया पर कुछ फैक्चुली गल्ना भी चूट वो लिया हूँ आजी तब मैंनों बड़ा शौक लगया मैं कहा भी हदेव से आएक ही हो गया मैंनों उदो एक गल एहसास होई यह वैसे मैं तो नहीं सिर्फ एक किसा दस रहें किसे अलग अलग पॉइंट्स ते हुए है कि जित्ते असी बड़ी हल्प की थी इस स्टूडेंट दीते उल्टा सानुए दा महसूस करा देता गया ति मैं उदो नहीं रियालाइज कीता कि तुसी ना किन्ना भी किसे लिए कर लो ओ इंसान हो साद है विकदे भी तौड़ा मुल ना मुले in fact मैं एगल सिखी कि तौड़ी है जिडियाए expectations हुंदी है न वही तौड़ी दुखांदा कारण हुंदी है मैं कहना हुना भी तौड़ी है जिडिया expectations हुंदी है न वह असल वेचकी ने पहला तो सोची हुई नराजगी है पहला तो फ्लैन किती की नराजगी है किना अजीब लग दही जो मैं तो अनु china यार तुससी आएक करो प्लैन करो भी आजो तो एक कम हिने बाद तुसी नराज होंगे तुसक्षी को यह की यह जीब ग़ल है पर असल विच जदो तुसी किसे भी situation तो या किसे भी इंसान तो expectation रख लेने हो ना, तो एक तरीके नल तुसी नराजगी plan कर रहे हो, क्योंकि जदो expectation पूरी ना हुई, तो अनुन नराज होंदा भाना मिल जुगा, मैंनुन नराज होंदा भाना मिल जुगा, उस बच्ची तो ठीक है, उस लड़की तो, पर मैं उस तो कुछ सिख लिया, तो मैं नराज नहीं होया, तो मैं ये सिख्या की होई है कि, मैं दो गलना असल चाहिए सिख्या में, एक निसी की, तो ये सिख्या की expectation रखना जिड़ा सी, वो असल गल्ती सी, असल गल्ती ये नी सी भी उने की कीत ठीक है, और दूसरी चीज जो मैं सिख्यी, वो ये सिख्यी की, responsibility बड़ी जरूरी है जिन्दगी चे, जदो मैं खुदनों ये कह ले ना कि, मैं expectation रखी, मैं इस करके दुखी होया, तो मैं victim नहीं रहा, मैं उस चीज जुम्मेवारी ले ले ली ते मैं उस चीज नहीं बदल करती, मैं सोच ले ज़िए, कि मैं इस करके लोग का दी मदद नहीं करूँगा, कि कलनों मिनना हो इना तो शाबाशी मिलोगी, जै मेरे को ले कोई होर कारण है मदद करना, मैंनों मदद कर लेनी चाहिए, इस करके नहीं करनी क्योंकि मैंनों शाबाशी मिलोगी, जै मैं responsibility ना दे भी है, तुसी कितना दे हो, उत्वा डे reaction तो decide होंदा, last चीज जो मैं teaching दे career तो सिखी, again obviously गल किस से तो शुरू करी है, जस्वीर सिंग ना दा student सी मेरा एक, पता नहीं मेनों ना भी याद है कि नहीं क्योंकि ये लग पक 10 साल पुरानी गल होगी है, तो बच्चा जड़ जड़ो मेरे कुले आया था, आयल से साड़े तेन बैंड सी, जनना बच्चा नहीं पता साड़े तेन बैंड था, मतलब शायद तुसी कदे सुने, किसे ने भी नहीं सुने होने कदे, मिला था मैं ही पहला इंसान सी, जने अनने बैंड सुने, तो जड़ो मैं आ ओं दी speaking आ गया भी, बच्चे दा इनना कट स्कूर क्यों आया, लिखाई हो दी बिल्कुल समझ नहीं सी हो दी, बच्चे दी, बोल दा जो सी हो भी पता नहीं की गड़बड हो कर जानदा सी, बोलन वे ले, उदी speech भी clear नहीं सी, बच्चे दी ते English चे था बहुत बुरी गड़बड सी, मिन्हों याद है कि जदो क्लास कई वरी में ग्रूप स्पीकिंग लेंदा था, वो कुछ बोल दा थे, बाकिया नहीं हासी निकल जानदी, ते वो बच्चे बड़ा, कहलो भी, महसूस कर दा उस चाहिज हो, ते पर as a teacher ना मेरा कम होंदा है कि मैं हमेशा student दे अंदर faith सब्सक्राइब है कि यार आ बच्चे दे बास दी गलनी आल सा, पर साननो faith रखना होंदा है क्योंकि ओ अपने faith रखे बैठा है, जो बच्चे तो अड़े कुले आयना उन्हें खुद ते यकीन कीता है, यह हो नहीं सब्सक्राइब भी as a teacher तुसी उस ते यकीन ना करो, तब सब्सक्राइब भी जिद्धा मैं ते नहों कही जाना ना उद्दा उद्दा करी जाएं, एंड देख देयां, फिर मैं उन्हों कर्सिव राइटिंग आ ली, बुक जड़ी सी गी, ओ लेहन ली किया, भी इस ते काम करया कर, ते मैं उन्हों किया भी speaking, आपन इंगलिश आपन उन्हों ने रटे ना कम चला ले, इंडी एंड डिक टैक हे होया, भी दो मड्यूल चे साढ़े पंज, दो चपंज, ओवरॉल साढ़े पंज बैंड, उस बच्चे दे बन गया, वो न्यूज़िलेंड चले गया, किसे पॉइंट थे वो बच्चा मैंनों बाच पता लग दा हासरे सी, कई बड़ी मैं देख्या भी उन्हा जो कुछ बच्चे सी, जिनना दी आइल्स नहीं कलीर होई, ओ भी जदों, जस्वीर सिंग नीजलेंड जा चुक कहा सी, ओ हले, अजीत रोड ते ही जित्थे सारे इंस्टिट्यूट है, मैंनों कई बड़ी उत्थे ही तक के ख खड़ है क्योंकि ओधी परवरिशी अन्नीवधिया रही है, कॉन्वेंट स्कूल दी एजुकेशन है, एक बच्चा होभी है जो लाइन तो डेड़ किलो मेटर पिछे खड़ा है, ओधे लिए यो 100 मेटर दी रेस, 1600 मेटर दी रेस है, लेकिन जो 90 मेटर ते खड़ा है उन्ह पज़ नहीं है, 200 मेटर होंगे ते जिड़ा 1.5 किलो मेटर पिछे खड़ा है उन्हीं पज़ नहीं है, मैं शिख्या कि जे इनसान परसिस्टेंटली एफट करदा रहे, हौली हौली करके थोड़ा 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 करके मिन्थ करदा रहे, ता मुकाम हासल हो जानता है, कर ये चीजां दुसी मोटिवेशनल स्पीच चांद सुनिया हो निया या गानया सुनिया हो निया मैं ये तजर्बे ची देख्या जस्वीर सिंग दे रूप चो तो बच्चा जिड़ा उन्ने कट बैंड जी ने ले सी जिड़े मैं कदे सुने ही नहीं उस तो अगे पिछे वो मैंनों जिंदगी देना एहम चीज सिखा गया तरह सी जी मेरे दस बारा साल दे कुछ एहम तजर्बे उमीड करता तो अनों वीडियो बदी अलगी हो नहीं है एंड मिलते हैं जी अगली वीडियो च्छे